वेलकम तो माई चैनल, लेट्स स्टार्ट आव वेडियो, फैक्ट नमबर वन, फ्रेंड हम इस साइन को नॉर्मली हैश्टेक नाम से जानते हैं, पर क्या आपको पता है इसे टेक्निकली ओक्टो थौप कहा जाता है, जिसमें ओक्टो का मतलब एट और थौप का मतलब है क्योंकि ये साइन ऐसा लगता है कि एक विलेज एट साइड से घिरा हुआ है, फैक्ट नमबर फ्रेंड आप एक शेफ को देखकर पता लगा सकते हैं कि वे कितने बड़े शेफ हैं, क्योंकि एक शेफ की कैप जितने लंबी होगी और उसमें जितने जादा फोल्स होंगे उन्हें उतना वड़ा शक्त माना जाता है, अगर आपको आज से पहले ये फैक्ट नहीं पता था तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे फैक्ट नमबर थ्री, क्या आपको पता है कि यूनिकॉन स्कॉटलेंड का नेशनल एनिमल है और इसके पीछे का कारण यह है कि जब थर्टीन हंड़ेट्स में स्कॉटलेंड अपना नेशनल एनिमल खोज रहा था, तो वहां के लोगों को लगा यूनिकॉन एक रियल एनिम नेशनल है और उसे उस बक एक हाथी से भी ज़्यादा ताकत वर्माना जाता था और उसे उसकी ताकत और सेलफलेशनेस के लिए वहां का नेशनल एनिमल चुन लिया गया Fact No.4, क्या आपको पता है कि आप एक ब्लू वेल की हर्ट बीट को 3 किलोमेटर दूर से भी सुन सकते हैं Fact No.5, क्या आपको पता है कि माइक्रो बेव के इंवेंटर पैरसी स्पेंसर को उनके इंवेंशन के लिए सिर्फ 2 डॉलर दिये गए थें और उनकी इंवेंशन का पैटेंट उनकी कंपनी ने करवा लिया था Fact No.6, क्या आपको पता है कि जो बिमबेलडन चेंपेंशिप होती है उसमें जो टेनिस बॉल होती है उसका टेंपरेचर 68 फेरनहाइट रखा जाता है जो कि सेल्शियस में 20 डिगरी होता है और बॉल को इसी टेंपरेचर में इसलिए रखा जाता है जिसलिए बॉल जादा ब लोग जो नेल पॉलिश देखते हैं उनका रेट मैक्सिममं 100 to 200 रुपीज होती है पर क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे महगी नेल पॉलिश कितने की है इंडियन रुपीज में इसकी वेल्यू 1,83,000 रुपीज है इसकी वेल्यू इतने जादा इसलिए है क्योंकि ये 267 करेट ब्लेक डामेंड से बनता है अगर आपको ये वेडियो अच्छे लगी हो तो प्लेस लाइक, शेयर, कमेंट और सबस्क्राइब